दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो होगी वो होगी अनार के पौधे के ऊपर और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने छोटे से अनार के पौधे से ज़्यादा फल और फूल कैसे पा सकते हैं। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे green pari gardening चैनल पर। यदि दोस्तों आपने अपने घर पर किसी पॉट में या फिर अपने गार्डन में अनार के पौधे लगाए हुए हैं और उन पर फल या फूल नहीं आ रहा है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने अनार के पौधे से ज़्यादा फल और फूल कैसे पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सामने आप देख पा रहे हैं ये एक छोटा सा अनार का पौधा है जिसे मैंने 10 से 12 इंच के पॉट में लगाया हुआ है। आप सामने देख पा रहे हैं इस अनार के पौधे पर कई फूल आए हुए हैं, यानी कि पौधा पूरी तरीके से फूलों से भरा हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप भी किस तरीके से अपने अनार के पौधे से ज़्यादा फल और फूल पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अनार के पौधे की केयर टिप्स के बारे में कि हमें अपने अनार के पौधे की केयर कैसे करनी है। सबसे पहली बात, हमें अपने अनार के पौधे में पानी बहुत ही कम देना है, यानी कि हमें अनार के पौधे में उतना पानी देना है जितना कि हमारे अनार के पौधे की जो मिट्टी है उसमें नमी बनी रहे, क्योंकि ज़्यादा पानी देने से हमारे अनार के पौधे पर फल और फूल बहुत ही कम आते हैं, जबकि पौधा पूरी तरीके से ग्रीन एवं हेल्दी रहता है। तो दोस्तों हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि हमें अपने अनार के पौधे में पानी बहुत ही कम देना है। दूसरी बात यह है कि दोस्तों हमें अपने अनार के पौधे को लगभग चार से पाँच घंटे की धूप देनी है। धूप से हमारे अनार के पौधे पर जो फूल आते हैं बहुत जल्दी फलों में कन्वर्ट हो पाते हैं। और दोस्तों हमें अपने अनार के पौधे की जो मिट्टी है उसकी समय समय पर गुड़ाई कर देनी है। गुड़ाई करने से हमारा अनार का पौधा बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो कर पाता है। और दोस्तों हमें इसमें फर्टिलाइज़र भी देते रहना है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि आपको अपने अनार के पौधे में कौन सा फर्टिलाइज़र यूज करना है। मैं आपको एक ऐसा फर्टिलाइज़र बताने वाला हूँ जिससे आप अपने अनार के पौधे पर बहुत ही कम समय में ज़्यादा फूल और फल पा सकते हैं और इस फर्टिलाइज़र से आपका अनार का पौधा पूरी तरीके से ग्रीन एवं हेल्दी रहेगा। सामने आप देख पा रहे हैं ये जो अनार का पौधा है पूरी तरीके से ग्रीन एवं हेल्दी बना हुआ है और इस पर कई फूल आए हुए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें अपने अनार के पौधे की जो सॉइल मीडिया है वो कैसी रखनी है। सामने आप देख पा रहे हैं मैंने अपने अनार के पौधे की जो सॉइल मीडिया है यानी कि मिट्टी वो कुछ इस तरह की बनाई हुई है। मैंने इसमें ज़्यादा पानी नहीं दिया है।
क्योंकि ज़्यादा पानी देने से हमारे अनार के पौधे पर फल या फूल बहुत ही कम आते हैं। तो दोस्तों, हमें अपने अनार के पौधे में ज़्यादा पानी नहीं देना है। अब चलिए हम जान लेते हैं कि हमें अपने अनार के पौधे में कौन सा फर्टिलाइज़र यूज करना है। फर्टिलाइज़र यूज करने से पहले दोस्तों, मैं अपने अनार के पौधे की जो सॉइल मीडिया है उसकी एक बार अच्छी तरीके से गुड़ाई कर लेता हूँ। गुड़ाई करने के लिए यहाँ पर मैंने एक टूल लिया हुआ है, जिससे मैं अपने अनार के पौधे की जो मिट्टी है उसकी एक बार अच्छी तरीके से गुड़ाई कर लेता हूँ। दोस्तों, हमें गुड़ाई लगभग एक से डेढ़ इंच गहरी करनी है, हमें ज़्यादा गहरी गुड़ाई नहीं करनी है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा गहरी गुड़ाई करने से हमारे अनार के पौधे की जो जड़ होती हैं वो कट सकती हैं और पौधा सूख भी सकता है। तो हमें अपने अनार के पौधे की लगभग एक से डेढ़ इंच गहरी गुड़ाई करनी है। दोस्तों, सामने आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने अपने पौधे की जो मिट्टी है उसकी गुड़ाई कर ली है। आपको भी इसी तरीके से अपने अनार के पौधे की जो मिट्टी है उसकी गुड़ाई कर लेनी है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूँ फर्टिलाइज़र के बारे में। सामने आप देख पा रहे हैं, ये मैंने बनाना पील फर्टिलाइज़र लिया हुआ है, जो कि मैंने केले के छिलकों से बनाया हुआ है। दोस्तों, यह फर्टिलाइज़र हमारे पौधों के लिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र होता है। इसे हम किसी भी फूलों या फल वाले पौधों में यूज कर सकते हैं। तो सामने आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने इस फर्टिलाइज़र को अपने अनार के पौधे की जो मिट्टी है जिसकी हमने गुड़ाई की हुई थी उसमें डाल दिया है। तो दोस्तों, आप भी इसी तरीके से अपने अनार के पौधे से ज़्यादा फल और फूल पा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.